तो भैया आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Realme XT के डिवाइफ में Realme UI का नियो अपडेट V.09 I mean January 2025 फे क्योरिटी पैच अपडेट कब तक प्रोवाइड क्या जाएगा Realme तरफे अपके डिवाइफ में कितने दिन बाद रिशियो होगा ओट ये के तरू अपको एक पोस्ट का लिंक मिलेगा जहां पे आप विजीट करके और भी एक्स्टरा इंफर्मेशन को कलेट कर फकते हैं अब यह बात कर लेते हैं Realme XT के जन्वरी टॉटी टॉटी पैच अपडेट रोल आउट डेट के बारे में क्योंकि हमारी डिवाइफ में डिवाइफ में डिवेंबर 2020 फेक्योरिटी पैच अपडेट नहीं मिला था विकाज Realme XT डिवाइफ को लांच हुए पूरे एक फाल फे ज्यादा हो रहा है और Realme की कमपनी कहती है यह Realme के जो भी फ्मार्टफोन अपने लांच डेट फे एक फाल पूराने हो जाते हैं हम उन फभी फ्मार्टफोन में बाइमंथली अपडेट को रोल आउट करेंगे Realme तरफे बाइमंथली अपडेट का मतलब यह होता कि जैसे मैंने आपकी डिवाइफ में एक मन्थ में अपडेट रोल आउट कर दिया तो अगले मन्थ में आपकी डिवाइफ में कोई भी अपडेट देखनों को नहीं मिलेगा जैसे कि हमारे डिवाइफ में नौंबर टॉ अपकी टेजनों को मिलेगा दो ऐनसे लेकिश अपडेट नहीं मिला अब हमारे डिवाइफ में का नियो अप्डेट फी डॉट जीरो नाइन विच जनुवरी टॉन्टी फैफ्ट सेक्यूलिटी पैच के फास्थ में रॉल आउट होना स्टार्ट हो जाएगा जहां पीफ अप्डेट की फाइज हो फक्ति प्रॉक्स 455MB के बीच में हलाकि मैं यहां पे फीचर के बारे में बात नहीं करने वाला बट यहां पे मैं इस्क्रीन भी फॉफ करा देता हूं क्योंकि यहां पे कुछ फीचर देखनों को मिले हैं एंडब बात कर लेते भीया यह अप्डेट अपने रूल आउट डेट फे हमारी डिवाइफ में कितने दिन बाद रिश्यू होगा ओटिये की थ्रू क्योंकि जब भी कोई अप्डेट को रूल आउट किया जाता है रियलमी तरफे तो एक ही फात में 4% योजर्व को रूल आउट नहीं किया जाता है आपको करना होगा 3-4 दिन का वेट क्योंकि जब भी कोई नियो अप्डेट को रूल आउट किया जाता है तो सफी पहले 5 या फिर 10% योजर्व को रूल आउट किया जाता है यह बिट आपके IMEI नेंबर के थ्रो देखनों को मिल जाता है तो भी यह यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती इसलिए अप्डेट को थोड़ा फिस्टे करके रूल आउट करते हैं उसका फेडबेग लेते 5 या 10 परफिंड योजर्व का अप्डेट रूल आउट करके एंड उसके बाद अगर कोई भी कालो करना मत भूलेगा